मुझा आप बदाला से बोलिये हमारे भाई विश्मी जी पढ़ार में मैंस्केप पर बेराजिये रहे मुझूद है साइब साइब आलम दोस्तर आपसे जानना चाहेंगे आज यहां गुमंतू समाज के लोग अपना धरना दे रहे हैं सरकार से तमाम मागें कर रहे हैं कि इन लोगों के पास खाने कपड़ पहनने के पैसे नहीं है रहने की जखा नहीं है सरकार अब तक क्यों सोई है आपको क्या लगता है देखें मुझे लगता है कि ये लोग घुमंतू अर्द घुमंतू कम है सरकार जादा घुमंतू और अर्द घुमंतू लग रही है क्योंकि सरकार स्टेबल नहीं होती है सरकार तो हर पांस साल में बदल जाती है जबकि वो अर्द गुमंतु गुमंतु उनके पास कोठी, बंगला, सीमा हाउस, बड़े-बड़े विलाज हैं लेकिन इनके पास क्या है? इनके पास ना अपनी जमीन है, ना अपना जर है, ना अपनी चात है, ना अपनी सड़क है, ना अपनी पानी है यहां तक कि यह लोग कपरस्तान और शम्शान खाट से भी महरूम है लकडिया नहीं है, खाने को नहीं है तो किशन मानी चाहिए इसी सरकार को इसको जाती में बांधने के लिए सरकार ही जिम्मेदार है असल में जल जंगल जमीन के जो अस्ती मालिक है वो ये लोग है हम इनको रिस्पेक्ट करते हैं, इनको सल्यूट करते हैं और सरकार तक ये बात जानी चाहिए सरकार तक ये बात इसनी जानी चाहिए कि सरकार चोटे-चोटे मुद्दों को विदान सभा में पारिद कर देती है क्या इतना बड़ा मुद्दा उनको दिखाई नहीं देता है इतने बड़े लोग उनको दिखाई नहीं देते है क्या ये इनसान नहीं है क्या इनमें प्राण नहीं बसते है लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि सरकार ऐसे मुद्दे पर बिल्कुल सवेधन शिन नहीं है मैं इसकी सक्त लफजों में मजबमत करता हूँ और आपके चैनल के माध्यम से मैं चाहता हूँ कि सरकार तक ये बात जाए और सरकार को होश आए और फॉर उनका एक प्रतिनीदी मंडल आकि इन लोगों की जमान को सुने इनकी बात को माने और इनका जो एक टेलिकेशन से मिलना चाहता है ये अपने मेमरेंडल के साथ में उनकी मागों को तुरंद पूरा क्या है ऐसी में उम्मीद करता हूँ सर्कार तक इनकी मांग हमारे द्वारा पहुच रही है लेकिन अगर फिर भी सरकार कुछ नहीं करती है कुछ समस्या का समाधान नहीं निकल पाता है तो फिर क्या होना चाहिए देखिए तारिख गवा है कि ये वही शहीद इसमार के जहां आज से दो साल पहले हमने शाहिन भाग लगाया था और पूरे इंडिया के अंदर हमने शाहिन भाग लगाया था तब सरकार के यहां आ चुका था सरकार पूरी तांस हिर चुकी थी और मुझे पूरी उम्मिद है कि मेरे ये भाई जो हमारी अपने मून लिवासी भाई है अगर सरकार इनकी मांग नहीं मानती है तो हम इनके साथ है इनको चाहिए कि यहीं टेरा डाले रखे यहीं अंशन रखे यहीं विरोत प्रतेशन और अंदोलन जारी रखे सरकार को घुटनों पर आना पड़ेगा आप भी याए और हम भी याए आप देखी सरकार जुकेगे सबसे बड़ी बात की सरकार घुटनों पर आती है या इनके साथ कोई समझोता होता है सर एक और चीज जानना चाहेंगे कि अगर यह लोग यहाँ पर जिस तरह से अंदर लोगों ने मुझे कहा सरकार नहीं सुनती है सबसे बड़ा सवाल आप किस पर खड़ा करेंगे सरकार नहीं जाएगी इसमें भी हमारी ही कुछ कम्या रही है सरकार तो स्टेबल है वो तो पांस साल पूरे करकी चली जाएगी और विपक्ष में बैठे हैं लोग हम से जूटे वादे कर लेंगे लेकिन जब वो सरकार मैंगे तब भी वो वादे पूरे नहीं करेंगे समस्या तो हमारी है इसलिए इस समस्या को उठाने से लेके इसको अंजाम तक पहुँचाने की जिम्मेदारी हमारी है सरकार कभी किसी की मदद नहीं करती सरकार सिफ हमसे वोट लेना जानती है और हमारी वोटों से और हमारी टेक्स पैसे सरकार बनती है लेकिन अब हमने यह ठान लिया है कि सरकार को भी जुकाएंगे और सरकार को बदल के रखते कि अगर सरकार मांगे पूरी नहीं करती है तो जनता के पास वो पावर है वो हिम्मत ताकत है जो सरकार बदलने की हिम्मत भी तन जी आपसे जाना चाहेंगे कि क्यों आखिर जरूरत पड़ी गुमंतु समाज को अपर दर्शन करने की तो यह राजिस्तान की सभी राजिस्तान की सरी सभी गुमंतु जाती है गाडोलिया, बंजारा, कालवेलिया, भोपा, नटवांड, इंतरी की जो जातियां है यह राजिस्तान के अंदर केवल 60,000,000 की आबादी का यह समुदाय निवास करता है मगर आज दन तक देश आजानी के बाद भी मगर यह अपने मोलिक अधिकारों से यह समाज बच्छा हुआ है मैं आपको यह कहना चाता हूँ, पूरे राजिय भर का मेरी बैन गीता बागरिया, अमारी सबकी सक्षेत, अमारी बैन पूजा जी, छाबडा जी हम लोगों ने पूरे राजिस्तान का दोरा किया, ऐसी कोई बस्ती नहीं मिली जहां हमारे आज सी सी रोड हो, ऐसी बस्ती नहीं मिली जहां हमारे पीने का पानी हो, सरकारे वादे करती है, सरकारे यह केति हमने यह दे दिया, यह दे दिया, मगर जो हमारा मेन टाइटल है, अधिकतर जो बस्तिय है चुआ छुद बैदवाव के कारण मुख्य गाउं से हमारी बस्तिय है दूर है वाजमीन के तो गाउचर भूमी है या सिवाई चक भूमी है या वन भूमी है तो उनका टाइटल है वो हमारे कभी किलेर होता नहीं हम लोगों को पट्टा मिलता नहीं पंचाइट की जो पोलिसी है वो हमारे समाज के परती बहुत खिलाव है वो कभी हमारे हमारी कम्मूटिय के परती परसाव बेजते नहीं है इस कारण वो पट्टा हमें जारी होता नहीं तो मेरी सबसे पहले तो यह मांग है कि चाए हम चरा गम बेठे या हम बीला नाम में या सेडिपार्ड बेटा या जेडिये की जमीन या नगरपाली का जमीन या ग्राम पंचाइट की जमीन जहां पे भी हम बेठे हैं सरकार हमें अतिसिगर वहीं हमें SDM लेवल पे आदेश करके हमें सब को सीवर लगा के अलग से हमें पट्टा दिया जाए दूसरा यह मेरी बागरिया समाज है बहुत ही गरीब कमनूटी है नी स्व चोरानों में यह जातिय पहले ऐसी में थी इन जातिकों इन्होंने ना सोचा ना समझा ना कोई ऐसा सर्वे कराया और इस जातिकों ओभी सी में डाल दिया तो यह हमारे साथ बहुत घौर नई वाद हम यह चाते हैं कि बागरिया और बागरी मोगिया इंतरी की जो जाती है वो एक ही है भोपा जाती है जो पहले ऐसी में जो जाती थी इन चाती को विचारी को बीसी में डाल दिया ना एक भोपा एक ही इनको एक ही मान के ऐसी का दर्जा दिया जाए तो हमारी इंतरी की जो मांगे हैं मैं यह च मगर हमारे घरों तक तो नहीं आ रहा है यह जितने भी तक्तियां लगे हैं आ zaten मि अंहीं हम बहाー निकाल सबतेखें हूँ कि हम आपके ही लोग हैं आपकी वोट हैं और आप अमारी भावना को बलीवात्य से आप जानते हैं तो अमारी गुजारिस है कि आप अलग से गुमंतु जातियों के लिए सीवर लगा के हमें पटा जारी करें हमें नरेगा से जोड़ दे जा हमारे को सीसी फैवर ब्लोक वगेरा इन तरह का हमें मिले तो यह मेरी विशेस है और अमारी जातियों को जो आप ऐसी से और नहीं है तो मेरा आज आमरन अंसन चालू हो गया है जब तक ही हमारी 25 सुत्री मांगे हैं सरकार इनको जब तक नहीं सुनती है तब तक यह जगे हम यहां से छोड़ेंगे नहीं चाहिवली हमें मरना पड़ते हैं बिल्कुल यह एक सबसे एहम बात जो इन्होंने कही कि सरकार अगर नहीं सुनती है तो यहां से यह लोग नहीं उठेंगे सर एक और चीज मैं जानना चाहूंगी क्या वर्तमान सरकार मताब वर्तमान में जो सरकार अभी बैठी है क्या उसमें ऐसी इस्तिती या ये इस्तिती सालों पुरानी यही समस्या है मेडम देखो वर्तमान में जो सरकार बैठी मानने असोग जी गेलो साब ने तो हमारे ले योजना बना रखी है मगर जो निचे का जो ढासा है पोलिस ही अधिकारी हो हमें इंसान समझते नहीं है तो ये तो देश आजादी के बाद चाहिए वली कॉंग्रेस आई चाहिए बीजेपी आई है बीजेपी ने तो खेरा मारे ले कुछ केई निगर की बात बता दूँ मगर कॉंग्रेस की नितियें गेलो साब की अमारे पक्स में रही है मैं दुबारा और के रहा हूँ और मुझे उन पर वरुसा भी है मगर गेलो साब की मंसा तो है कि इन लोगों को पट्टा मिले इनका यह हो जाए मगर ये निचे की पॉलिसी वो हमारे पक्ष में नहीं है और वो करना भी नहीं चाहते हैं तो हम तो भी आज ये मातमा गांदी जी का जनम दीने आज गेलो साब ने 10 लाग पठा देने का जो आदेश जो जारी किया है योजना का जो लोगपरण किया है तो मैं तो कहना चाहता हूं कि ये अशली अकदार तो पटे के हिए आप इनको देदें आप इनकी सी सी रोड इनको देदें समुधा भवन इनका देदें और इन गरीबों का अधिकार चीन के आप अधर जातिओं को दे रहे बहुत गोरन नहीं कर रहे हैं और मैंने तो यह कह दिया कि आज तो मेरा आमरन अंसन है खेर यह तो चले गई शरी और मैं रास्तान बर में बड़ा अंदोलन भी करूंगा जैल भरो अंदोलन भी हम करेंगे तो सरकार अलग से गुमंतु जातियों के लिए अपनी पोलिसी बना मैं आपसे जानना चाहेंगे कि आप जिस तरह से यहां पर इस वक्त लोग मौझूद है धरना चल रहा है सरकार से तमाम मांगे की है अगर सरकार मांग पूरी नहीं करती और सरकार अपनी पर अड़ी रहती है तो फिर पूरा घुमंतु समाज क्या करेंगा पूरे राजे ब से रोड़ जाम करेंगे है और मौली का दिकार नहीं मिलेगा तो हम इसे जिलो साभ वैसे हमारे को लगता है ऐस exist करने देंगे भुमंतु समूधायक के, लोगों की help करते हैं और हमारों को मानते भी है. लेकिन हमारे लोग जो भी भुमंतु समूधायक हैं, उन्ह وיח की मांगे पूरी हो जाएगे, तो हम नहीं करेंगे हैं. यहां पर जो तमाम लोग मौजूद हैं सबका यही कहना है कि सरकार सुनकर अंसुना कर रही है बातों को तो इस पर आप क्या गहीं है देखिए मैं यह कहना चाहूंगी कि आजादी के 14 साल पूरे हो चुके हैं यह समाज जहां पहले खड़ा था आज भी वहीं खड़ा हुआ ह जो भी हो अपने बाशन में हमेशा यह कहते हैं कि फंक्ति का जो अंतिम रखती है उसे हमें मुख्यदारा से जोड़ना है जब भी बाशन होते हैं चुनावी सवाय होती है तब इन विचारे घरीब तब के वर्थ जो मासूम लोग हैं जो शिक्षित नहीं है उन लोगों को वोटों के लिए लाबांतित करने के लिए लालश देकर उनको अब खीषती है जब उनको वोट मिल जाता है और यह जब जाती है अपने मांग के लिए सड़कों पर उतरती है तब उनको अंदेखा किया जाता है मैं यह कहना चाहूंगे कि राजिस्थान के मुख्यमंत्री जो अशोगेलो जी है वो गांधिवादी मुख्यमंत्री है और इनों ने योजनाय जाती के इन समूधाय के लिए बना रखे लेकिन बड़े अपसोस की बात है कि जो योजनाय बनी वी है वो योजनाय इन तक नहीं पोचिए नहीं तो आज तक ये जो जातिया है इनोंने हम लेकिन 75 साल में पहली बार ये जातियां अपने अधिकारों के प्रती जागरुक हुए और यहां पर आए रतन जी जो इनकी प्रदेश अधिश है घीता जी और पूरा समाज रोडी देवी जी पूरी जो समाज आप देख रहे हो जो जुम देख रहे हो एक तरह का मेला देख यह जब सिरसे पानी उपर निकल गया तो आज इनको अपना घर बार छोड़ कर राजिस्तान से दरदर मने हर जगे से हर कोने से लोग आये हैं तो यह कह रही हो कि मुख्यमंतरी जी को इनकी मांगों को पूरा करना चाहिए नहीं तो जब तक मांगे पूरी नहीं होंगी पर आपने गिंज मांगे नहीं मांची थे וलामी उन्हें मजशूर नहीं थी और आजाधी को हम खोने नहीं देंगे हम है सच के साथ हम है还के साथ आजादी की और एक कदम और तसनीम टीवी के साथ